बोल दें या जूक बोल दें सच बता दे ठीक है बुरा मत मानना मन सांत नहीं रह रहा एबम आपस में पती से कलेश बना अलग इस्थती बन गई है वह आप पूछने आए हैं क्या करें अलग हो जाएं तलाक इस्थती बन रही है वो रखना नहीं चाहते हैं एक दूशरे पर आरोप लगते हैं इस कारण शेकलेश होता है गलतियां दोनों की भी हैं पूर्व की आपकी गलती है जिस गलती को लेकर के वो अभी बैठे हुए हैं वही उनके दिमात में चल रहा है और उनकी भी गलती है कि थोड़े से मार्ग से भटक जाते हैं और जिसको लेकर के आप बैठी होई हैं दोनों पक्ष गलत हैं दोनों सैम गलत हैं सैम इस्तती दोनों की ही है जैसे वो है वैसे आप हैं थोड़ा सा आप जुख जाओ अलग मत हो वो शुदरेंगे करपा हो आशिरुबा अब माइक से बोलो हाँ या ना हाँ जी फिलकुल माइक निचे रखो तुम दो हिंदी पढ़ लेते ना माइक निचे रखो ये निचे वाली लेंड शेओ लगता नहीं शेओर पर जाना चाहिए एक मिनट उनके दो कारण अब हमने शेओर वाले भी लिख दी है एक तो ये था इसी लाइन के बाद में चीक है और एक ये है ठीक है बराबर अब तो शेओर है अश्यवाद लेकिन ये को खोलना नहीं है तुम्हें ना बोलना है क्योंकि आपकी भी कमिया है आप भी हबा में उड़ रहे हो समझे हैं हमने कहां बोला है कंट्रॉल और ये लाइन हमने इसलिए मिटा दी लेकिन वो शुदर है और आप भी नहीं चाहिए है शुदर जाओ ये तो अंगली बार भर सभा में पूरे लिष्ट बनाएंगे मोबाइल नंबर वाली खुश रहो जाओ खुश रहो ये डाठ हमने इसलिए लगाई बेटा कि आप सुदर जाओ ये डाठ हमने इसलिए नहीं लगाई कि आपकी बेज़िती कर रहा है हम चाहते हैं आप सुदर हैं और आपका ग्रहस्त बढ़िया हो इसलिए एक गुरू के नातिय जो गुरू का धर्म होना चाहिए तो आप भी बहुत नहीं उड़ना है उड़के फिलाइक से आतो गए अम्मत उड़ो जा थैंक्यू वेलकम